राधे राधे फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम गणेश चतुर्थी यानी भाद्र मास की जो शुक्ल पक्ष की चतुर्थी होती है, उस गणेश चतुर्थी की हम कथा सुनेंगे। इसे कलंक चतुर्थी भी कहा जाता है। इस दिन गणेश जी का जन्म हुआ था, सो सब लोग दस दिनों तक अपने घर में गणेश जी की पूजा आराधना करके उनका विसर्जन करते हैं। इस दिन लड़कों का सिंधारा भी किया जाता है। उन्हें गणेश जी का टीका करके और फिर लड़कों का टीका करके मेहंदी मंडवाते हैं और मिठाई खिलाते हैं, रुपया देते हैं। इस दिन गणेश जी के डंका की पूजा भी की जाती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन चाँद को नहीं देखना चाहिए, नहीं तो उन्हें कलंक का आरोप लगता है। जो मनुष्य इस दिन चंद्रमा को देख लेते हैं, उन्हें कलंक का सामना करना पड़ता है या अपमान सहना पड़ता है। इसलिए इस दिन गलती से भी चंद्रमा को नहीं देखना चाहिए और यदि देख भी लें तो शुक्ल पक्ष की दूज और तीज का चंद्रमा के दर्शन जरूर करने चाहिए, जिससे इसका दोष मिट जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार भादो माह की शुक्ल चतुर्थी के दिन इंद्र के यहाँ देवताओं को भोजन का आयोजन किया गया। सभी देवता उस आयोजन में पहुँचे। जब भोजन कर रहे थे तो गणेश जी को भोजन करते देख चंद्रमा को हँसी आ गई। गणेश जी ने जब यह देखा कि चंद्रमा उनका उपहास उड़ा रहा है तो उन्होंने चंद्रमा को श्राप देते हुए कहा कि जिस रूप के मान का तू इतना मान कर रहा है, आज से तेरे इस रूप को जो भी देखेगा उसे अपमान का सामना करना पड़ेगा। जाने अनजाने में भी जो तुझे देखेगा उसे कलंकित होना पड़ेगा। गणेश जी से श्रापित होने पर चंद्रमा घबरा गए। वहाँ उपस्थित सभी देवता भी परेशान हो गए, क्योंकि यह बात किसी न किसी के हित में नहीं थी। इस बात का प्रकृति पर भी बुरा प्रभाव पड़ता। अतः सभी देवी देवताओं ने चंद्रमा से कहा कि वे गणेश जी से क्षमा मांगे। चंद्रमा ने गणेश जी से क्षमा याचना की। बार बार क्षमा याचना करने से गणेश जी ने कहा, मेरा श्राप पूर्ण रूप से तो समाप्त नहीं हो सकता, लेकिन जो भी मनुष्य आज के दिन यानी कि भादो माह की शुक्ल चतुर्थी को तेरा दर्शन करेगा, उसे अवश्य ही झूठे आरोपों का सामना करना पड़ेगा और कलंकित होना पड़ेगा। इसलिए तब से ही भादो माह की शुक्ल चतुर्थी को चंद्र दर्शन निषेध माने जाते हैं। इसलिए जाने या अनजाने में भी चंद्र दर्शन ना करें और अगर आपने गलती से भी चंद्र दर्शन कर लिया है तो गणेश जी से माफ़ी मांगें, गणपति जी के मंदिर जाएं, उन्हें ध्रुवा चढ़ाएं, मोदक का प्रसाद चढ़ाएं और अपनी गलती के लिए क्षमा याचना करें।
माना जाता है कि एक बार भगवान श्री कृष्ण ने गलती से भादो माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को चंद्र दर्शन कर लिए थे तो उन पर भी चोरी का झूठा आरोप लग गया था। अतः जो भी गलती से चंद्र दर्शन कर लेता है, उसे इस कथा का अवश्य श्रवण करना चाहिए। द्वारिका में भोजवंशीय राजा सत्राजीत राज्य करता था। उसने सूर्य भगवान को प्रसन्न कर समयंतक नामक मणि प्राप्त कर ली थी। उस मणि को ऐसा प्रभाव था कि उस मणि को धारण करने वाला दूसरे सूर्य के समान लगता था और वह मणि धारक को प्रतिदिन सोना देती थी। भगवान कृष्ण ने सत्राजीत से मणि लेने की इच्छा जाहिर की थी, लेकिन उसने इनकार कर दिया। एक दिन सत्राजीत का भाई मणि को धारण कर जंगल में शिकार खेलने गया। वहाँ उसे एक सिंह ने मार दिया और मणि उससे ले ली। संयोगवश जामवंत जी वहाँ पहुँच गए और उसने सिंह को मारकर मणि स्वयं प्राप्त कर ली और वहीं पास ही में स्थित अपनी गुफा में चले गए और मणि को खिलौना समझकर अपनी बेटी को खेलने को दे दिया। बेटी उससे खेलने लगी। दूसरी तरफ प्रसेनजीत कई दिनों वापस नहीं आया तो सत्राजीत ने भगवान कृष्ण पर आरोप लगा दिया कि ये मणि लेना चाहते थे, इसने मेरे भाई को मार दिया है और मणि ले ली है। तब भगवान कृष्ण इस मिथ्या आरोप से दुखी हुए और मणि की तलाश में जंगल की तरफ चले गए। जब वे गुफा के सामने पहुँचे, जहाँ प्रसेनजीत का कंकाल पड़ा हुआ था और सिंह के पद चिन्ह गुफा की ओर इशारा कर रहे थे, तो कृष्ण जी ने उन पद चिन्हों का पीछा करते हुए गुफा के भीतर पहुँच गए। वहाँ उन्होंने देखा कि एक लड़की मणि से खेल रही है। इतने में जामवंत भी वहाँ आ गए। उन्होंने मणि देने के लिए जामवंत जी से प्रार्थना की, परंतु जामवंत ने इनकार कर दिया। दोनों के बीच अट्ठाईस दिनों तक युद्ध चला। इस बीच जामवंत को याद आ गया कि ये त्रेता के राम हैं, जो द्वापर में कृष्ण के रूप में जन्मे हैं। फिर उन्होंने भगवान कृष्ण से माफ़ी मांगकर मणि उन्हें दे दी और अपनी पुत्री जामवंती का विवाह भी कृष्ण जी के साथ कर दिया। उसके बाद कृष्ण जी जामवंती के साथ द्वारिका लौट आए और मणि लेकर सत्राजीत को सौंप दी। इस घटना से सत्राजीत लज्जित हो गया और अपनी गलती की माफ़ी मांगते हुए उसने अपनी पुत्री सत्यभामा का विवाह भगवान श्री कृष्ण के साथ कर दिया और वह स्यमन्तक मणि सत्यभामा को उपहार स्वरूप दे दी। इसलिए जो भी मनुष्य भक्ति पूर्वक इस कथा का श्रवण करता है और भाद्रपद पक्ष शुक्ल पक्ष की चतुर्थी पर चंद्र दर्शन के पाप से मुक्ति पाता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कहानी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें व शेयर भी करें। धन्यवाद।